हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई चैनल, आएम डॉक्टर बीना सेथी और आज मैं आपको बताने चाह रही हूं कि लेडीज अपनी फर्टिलिटी को इंप्रूव करने के लिए मसाज कैसे करें और कौन से ओईल से करें देखिए आजकल की जो लाइफ स्टाइल है और जो हमारी डाइट स्टाइल है दोनों ही हमारी फर्टिलिटी के लिए नेगिटिव इंपेक्ट रखती हैं दोनों ही हमारी फर्टिलिटी को घटाती हैं तो आपने इसमें कुछ देखा होगा कि जरा से भी अगर एज बढ़ती ह तो infertility की problem सबसे पहले आकर खड़ी हो जाती है तो इसके लिए आपने क्या करना है एक fertility massage हम आपको बताएंगे आपने fertility massage करनी है दिन में आप सुभाब, दोपैर, शाम कभी भी कर सकते हैं एक बार या दो बार maximum सारा दिन massage नहीं करनी है और इसके लिए आपने या तो caster oil जिसको अरंडी का तेल करते हैं या आपने जैतून का तेल जिसको olive oil करते हैं वो लेनी हैं अगर आपके पास ये दोनों ही oil नहीं है तो आपके पास simple घर में या तो mustard oil होगा, सरसूं का तेल, coconut oil होगा कोई साबी तेल है आप वो तेल जो की थोड़ा चिकना जादा हो आप वो वाला oil लीजिए फिर उसके बाद अपनी इन दौनों फिंगर्स को ये जो बीच वाली दौनों फिंगर्स हैं इनके उपर आप oil लगाए अपने पेट के उपर oil लगाए और इनको नेवल के दौनों तरफ रख का पहले clockwise दस बार गुमाईए मतलब नेवल से जैसे यहाँ नेवल है तो आप इससे दो इंच दूर आजाए दौनों फिंगर्स को दो इंच दूर करके और फिर इसको ऐसे clockwise गुमाईए पेट के उपर दस बार और दस बार एंडी clockwise गुमाईए और ऐसा आप पांस से साथ मिनिट तक कर सकते हैं ऐसा करने से जो ब्लेट का circulation है around your uterus वो increase होगा और इससे आपकी infertility की problem जो है वो improve होगी यानि की infertility कम होगी, fertility आपकी improve होगी और इसमें कोई ज़्यादा आपका खर्चा में नहीं आने वाला है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगने वाला है as per your convenience आप इसको सुभा भी कर सकते हैं दोपेर को भी कर सकते हैं शाम को भी कर सकते हैं लेकिन दो बार से ज़्यादा आपने ये मसाज नहीं करनी है तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि fertility मसाज कैसे करें अगर आपको ये अच्छा लगा तो आप प्लीज अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए थैंक्यू वरी मच अल दा वरी बेस्ट